नमस्कार, आज शुकरवार है, फ्राइडे और हम पॉजिटिव थौट्स पे काम कर रहे हैं, तो पॉजिटिविटी के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने गोल्स को, अपने ड्रीम्स को बार-बार ऐसी जगाओं पे रखें या दोराते रहें कि माइंड में नेगेट आते ही, हमारा पॉजिटिव थौट ऑफ गोल्स को बार-बार दोराते नहीं है, तभी हम नेगेटिव की तरफ जाने लग जाते हैं, जब हमें सपलता नहीं मिलती हैं, तो जहां भी आपकी नजर जाए, आपके पॉजिटिव थौट्स अगर वहां पे हैं, तो का दे है, अपने उपर काम करने का दिन है, और हो सके तो रिजिवनेट होने का दिन है, तो अगर हरी आली में, ग्री में, नेचर में, कहीं जाके आपको मेडिटेट करना है, अच्छा लगता है, थोड़ी दर बैठना चाहते हैं, तो एट वहल्प यू तो आपके अंदर क्या चीज़े चल रही हैं, जो आपको अड्रेस करने चाहिए, तो हम शुरुआत करते हैं, एरीस के साथ, एरीस के लिए टाइम्स ओफ टेस्टिंग है, आपको आज लग सकता है कि चीज़े नहीं हो रहे हैं, तो हताश मत हुए, काम पे ध्यान दीजिए, ट बहुत जरूरी है कि अंदर आप अपने वो जो टॉर्च है, उसको इगनाइट रखें और पॉजिटिव से ही सोच के पॉजिटिव काम करें, नेक्स इस जमिनाइ, जमिनाइ के लिए एडवाइज ये कि जब आप खुद कुछ नहीं करेंगे और सोचेंगे कि चीज़े तो हो जाएंगी और में को हाड़ वर करने की जुरूत नहीं है, तो कहीं नहीं पहुंचेंगे, आपको जो भी गोल चाहिए, जहां भी पहुचना है, आज आपको शुरूत करने ही पड़ेगी, कोई एक अपना नेगेटिव थौट सोच के और अपने किसी पैटन को तोड़ के नेगेटिव होने की कोई जुरूत नहीं है, आप काम से काम रखें लेकिन पैसे पे बहुत ध्यान दीजे कि आप कैसे स्पेंड कर रहे हैं नेगेटिव हैं, तो इसलिए बहुत जरूरी है, अंदर से कैसा सोच रहे हैं, तभी आप आप याप आप अच्छन कर पाएंगे अगर negative हैं तो negative actions करेंगे, positive हैं तो positive actions करेंगे So why you are negative, think about it, otherwise आपके अंदर potential बहुत है, you can reach where you want to reach Next is Libra, Libra के लिए अद्वाइस यह है कि अगर कोई आप जगा ढूंद रहे हैं, कोई नई space से related कोई चीजे कर रहे हैं तो आपको अच्छा लएगा, एक नया project हो सकता है, एक नया thought हो सकता है, ये भी हो सकता है कि आप किसी नए चीजों में believe करके invest करना चाहरे हैं तो it's a good proposition, think about it Next is Scorpio, Scorpio के लिए आज self-discipline करे है कि कौन सी ऐसी जगा पे मुझे काम करने की जूरत है, जहां पे मैं एग्नोर कर रहा हूं Secondly, red is your color, but that red is also your root chakra, which means कि you need to work on your root chakra with the meditation हमने पहले भी root chakra पे काम किया हुआ है, तो देखे आप कैसे उसको enhance कर सकते हैं red खाना खा सकते हैं, and that will help you a lot Next is Sagittarius, time यह है कि burden मत हुझे, जो कर सकते हैं वो करिये, थोड़ा enjoy करिये, थोड़ा रिलाक्स करिये, अच्छा लएगा आपको Next is Capricorns, Capricorns के लिए आज advice है कि लोगों से अगर support चाहिए, तो अराम से बोलिए, लोगों से love चाहिए, तो show love, अगर आप लोगों से respect चाहते हैं, तो show respect Next is Aquarius, Aquarius के लिए advice है कि probably times are जब आपको किसी को बताने की जुरूत नहीं है, आपके क्या plans है, जब आप plans reach कर जाएंगे, तो लोगों को दिखेंगे, so work hard Next is Pisces, Pisces के लिए sun है, which is very good day, very good color, is yellow for you today, and it's an emotional color, which also means कि अपने heal करेंगे, तो आपको अच्छा लएगा It's a creativity, full of creativity days, sunflowers, flowers के अंदर आके अच्छा लएगा आपको, तो creations related, जो भी काम करेंगे, आप देखेंगे, आपको उसकी answers मिल रहेगा तो मैं आशा करती हूँ, आप सब का दिन आज बहुत अच्छा रहेगा, have a blessed day, Namaskar